नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नौलेजबज और आज के वडियो में हम बात करेंगे आई बीपियस कलर के प्रेलियम से 2017-2018 के कटफ को हम देखेंगे जिसमें हम आई बीपियस और एस बीपियस कलर के दोनों के कटफ को देखेंगे क्योंकि ये कटफ उन सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट है जो कि आई बीपियस कलर के 2019-2020 का एक्जाम देंगे ठीक है तो इस वडियो को अंतर तक देखेगा अगर वडियो अच्छा लगए तो वडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा चैनल पर नहीं होगे तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सेयर कीजिएगा ताकि सभी का कुछ है फायदा हो सके तो सबसे पहले मैं बात करूंगा 2270 2270 vacancy पर cut up गया था last year 74 नमबर 74 मार्क से और 2017 में cut up आप देख सकते है 76.5 cut up गया था UP में और SBI कलर्ट में देख सकते है UP में कितना cut up है 72.25 72.25 तो UP एक unsafe जोने जहां cut up average जा रहा ठीक है आगे दिखेगा मद्धे पर्देश मद्धे पर्देश में vacancy यहां देख सकते है मद्धे पर्देश का यहां vacancy देख सकते है यहां मुझे लगता है कि vacancy तुरह सा गलत हो गया ठीक है तो vacancy आप देख लिजएगा बट मद्धे पर्देश का जो cut up है 71.25 है और यहां देख लिजएगा जो 2018 का cut-up है 74.25 है और उसके बाद SBI कलर्ट में जो cut-up है न वो कितना 73.5 तो मद्य पर्दिश का भी cut-up औसतन है उसके बाद दिखिएगा देली देली का cut-up से पहले vacancy देखते 418 vacancy है और cut-up गया था दिली में last year 71.75 और 2017 का cut-up है 76.75 और SBI कलर्ट के cut-up है 71.25 तो दिली का भी cut-up ज्यादा जा रहा है उसके बाद देखिएगा गुजरात का cut-up यहां देख सकते 65.5 मतलब गुजरात क्या है कि अच्छा इस्ट्रेट है जहां से आप अपलाई कर सकते बट लोकल लेंगविज आपको चाहिए होगा उसके बाद देखिएगा बिहार का cut-up गया था बिहार का तमिलनाडू 1314 वैकेंसी है 1314 और cut-up गया था 57.5 मतलब 57.75 उसके बाद देखिएगा तिरपन नंबर 53 मार्क्स गया था 2017 में और SBI कलरक में 61.25 ठीक है उसके बाद देखिएगा उरिसा का यहां cut-up देख सकते हैं उरिसा का सबसे पहले वैकेंसी है 471 471 cut-up देख सकते हैं 72.75 और यहां पर देख सकते हैं 17 में cut-up गया था 76.5 और SBI कलरक में cut-up गया है 73.25 उसके बाद आप देखिएगा राहिस्तान एक अंसेफ जोन है ठीक है 73 76 है वैकेंसी cut-up गया था 73 नमबर 2017 का cut-up है 73.25 और SBI कलरक में cut-up गया था 71 उसके बाद देखिएगा हरियाना हरियाना का cut-up है 167 और यहां देख सकते हैं की cut-up नी स्वरी हरियाना का vacancy 167 cut-up गया था 73 और यहां देख सकते हैं हरियाना में जो 2017 का cut-up है 76 गया था और 2018 का cut-up यहां देख सकते हरियाना में 68.5 है ठीक हरियाना का cut-up उसके बाद देखिएगा आंदर परदेश आंदर परदेश का यहां cut-up देख सकते हैं 7579 मतलब 759 और यहां cut-up देख सकते हैं आंदर परदेश का 75.5 है और यहां देख सकते हैं 2017 का cut-up है 73.5 है और यहां SBI color के cut-up है 75.5 उसके बाद देखिएगा तिलंगाना तिलंगाना में वेकेंसी 582 था 582 और cut-up गया 58.25 70 नमर गया 2017 में और SBI color में 68.5 मतलब average cut-up है उसके बाद देखिएगा करनाट का 966967 वेकेंसी पे cut-up गया था 2018 में 66.25 2017 में 61.25 और 2018 SBI color के 48.5 ठीक लास्ट में SBI color के मैं बता रहा हूँ धियान दीजेगा उसके बाद हिमाचल परदेश में 188 वेकेंसी cut-up है 73 2017 का cut-up है 75 और यहां देखिएगा SBI color के cut-up है 71.75 उसके बाद देखिएगा जारकंड जारकंड का cut-up है जारकंड में वेकेंसी देखिएगा 352 और cut-up गया 74 74.25 74.25 इस साल का cut-up है 74.25 2017 का cut-up है उसके बाद 2018 का मैंने बता दिया था और SBI color के में देखिए 75 गया तो SBI color के cut-up है 62.5 उसके बाद देखिएगा असम असम का वेकेंसी है 111 कट-up गया 67.25 2017 का cut-up है 70.75 और यहां देख सकते SBI color के में केवल 57 उसके बाद वेश्ट वेंगॉल 724 वेकेंसी है उसके बाद 2017 में 73.5 2018 में 73.5 है 73.5 2017 में 77.25 और 2018 में देख सकते SBI color के यह 73.25 ठीक है लास्ट में SBI color के इतना ध्यान दीजिएगा आप लोग पंजाब देखिए पंजाब में 550 वेकेंसी है जिसमें 73.25 73.25 लास्ट येर के कटफ है 2017 के कटफ है 74 और SBI color में जो कटफ गया 76.25 और यहां देखिएगा चंडी गर में 41 वेकेंसी था लास्ट येर और 66.75 कटफ गया था और यहां पर सायद वेकेंसी नहीं होगा इसलिए कटफ का नहीं यहां कटफ का मुझे आईडिया नहीं है वेकेंसी था तो लास्ट येर का कटफ यहां देख सकते है 66.75 और यहां पर SBI color के में कटफ देख सकते है 77.25 तो जितने भी स्टेट के मेरे पास कटफ थे सबी करेंसी कीमे अदर being स्टेट का मैंने कटफ आप आप बता दिया और यह आ देखिएगा यहां देखे कहा सकता है ठीक है तो आप लोग एक के लिए में अलगसी वीडियो ले-कर आऊंगा कि कौन सा जोन सेफ होगा ठीक है तो उस पर एक अलगसे आप nimmt को वीडियो मैं प्रोवाइड करवा दूगा अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को प्लीज लाइक कीजिगा है चैनल पर नए होगा तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सेयर कीजगा ताकि सभी का कुछ है फायदा हो सके और किसी भी टॉपिक पर आप लोग वीडियो चाहिए होगा तो मुझे कमेंट करके आप लोग बताइएगा मैं कोशिश करू फिका ना तो अगले वडियो मैं फिर से मिलते हैं आसा करता हूं कि आज के दिन आप लोग काफी एच्छे रहे ट्रेंक्यू अ झाल